हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। Welcome back to my YouTube channel Rina Raj. आप सभी का बहुत स्वागत है हमारे अपने youtube चैनल rinaraj पे। तो अभी हम लोग आए हैं पायलट बाबा ना कहा जला सोमनाथ मंदिर, मतलब उसका डुप्लीकेट बना हुआ है यहाँ पे।
सोमनाथ मंदिर।
तो चलिए अपने ब्लॉग में आप लोग के साथ शेयर करेंगे एंड दिखाएंगे। तो मेरे ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहिए एंड देखते रहिएगा। ठंडा है, ले लीजिए।
सो गाइस, बाहर से देखिए कुछ ऐसा लुक है पायलट बाबा का। एंड यहाँ पे आप मूर्ति जो देख सकते हैं शंकर भगवान का, बहुत ही ऊंचा है, कम से कम एक सौ ग्यारह फीट ऊंचा है लगभग। एंड उसके बगल में श्री राम जी का मूर्ति एंड वो भी बहुत ही ऊंचा है। वैसे मैंने दूर से लिया है तो थोड़ा छोटा दिख रहा है, बट बहुत ही लंबा है। एंड bihar का सबसे ऊंचा ये मंदिर बना है, मुझे ऐसा लग रहा है। जो मंदिर नहीं, सॉरी, भगवान जी का जो मूर्ति है वो। एंड आगे से देखिए कितना बढ़िया एंड, एंड बहुत ही अच्छा लुक है। इसको bihar का बौद्ध bihar भी कहते हैं। और गेट देखिए, गेट के आगे है सोमनाथ धाम। एंड फिर उसके बाद शंकर पार्वती का भी मूर्ति बना है। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है बौद्ध bihar. एंड बहुत ही सुंदर मंदिर है। तो चलिए, सो यहाँ पे चलिए एंट्री करते हैं एंड आप लोग को भी घुमाते हैं बौद्ध bihar. तो यहाँ पे एंट्री करते के साथ देखिए सब नेता लोगों का पहले मूर्ति बना हुआ था, गांधी जी, सुभाष चंद्र बोस, ऐसे बहुत सारे नेता थे। फिर उसके बाद सीधे यहाँ पे सभी देवताओं का था, अग्निदेव, सूर्यदेव, कार्तिक भगवान, सारे देवताओं का मतलब पहले ही मूर्ति स्थापित किया हुआ था। एंड उसके बगल में आप देखेंगे तो यहाँ पे लक्ष्मी गणेश एंड सरस्वती माता का मूर्ति बना था, देख सकते हैं आप लोग। और फिर गाइस यहाँ पे देखिए स्वर्ग लोक का द्वार बना था, और ऐसे करके सात ठो द्वार था। और फिर उसके बाद आप जाइएगा सीधे बौद्ध भगवान के पास। फिर तो चलिए घूमते हैं एंड आप लोग को भी दिखाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मूर्ति कितना प्यारा प्यारा बना हुआ है ना, बहुत ही सुंदर लग रहा था देखने में। एंड इतना ऊंचा मंदिर मतलब मूर्ति शंकर भगवान का मैंने फर्स्ट टाइम देखा। ये देखिए ब्राह्मण लोक है, ऐसे कर कर के सात ठो द्वार बना हुआ था। और जस्ट उसके बगल में काली माता का मूर्ति बना हुआ है। मतलब इतने सारे देवी देवता एंड भगवान का मूर्ति था ना कि मतलब मत पूछिए, बहुत ही प्यारा लग रहा था देखने में। मतलब bihar में ये बहुत ही अच्छा जगह है घूमने के लिए। मतलब मैं फर्स्ट टाइम गई थी एंड sasaram में है ये। तो कभी आप लोग भी sasaram आइएगा तो ज़रूर यहाँ पे घूमने आइएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा आप लोग को। तो चलिए मेरे ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहिए एंड देखते रहिए। अच्छा लगेगा तो like शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा गाइस, जितना हो सके शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और जो भी मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा कि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोग को तुरंत मिल जाए। तो यहाँ पे गाइस हम लोग अंदर एंट्री कर चुके थे एंड यहाँ पे ऋषि मुनियों का मतलब बनाया हुआ था प्रतिमा, जो कुछ कुछ बोल रहे थे, ऐसे साउंड में रिकॉर्ड करके बोला जा रहा था। और ये है देखिए biharkasomnathmandir. तो इसके अंदर भी हम लोग चलेंगे। आप लोग पहले देख लीजिए बाहर से कितना सुंदर लग रहा है। देखिए पूर्वोत्तर ज्योतिर्लिंग श्री सोमनाथ मंदिर तो बहुत ही प्यारा था। वैसे तो मैं रियल में जो गुजरात में वहाँ पे गई नहीं हूँ, वैसे जो जो गया है वो लोग देख के बताइएगा कि ऐसा ही है या नहीं, बट अंदर जाने के बाद तो सही में बहुत ही सुंदर था। तो आप लोग देखिए। एंड यहाँ पे एक बात मैं गाइस बता दूँ, कैमरा अलाउ नहीं था, बट फिर भी मैं चोरी छुपे बनाई थी। थोड़ा सा बनाई हूँ, ज़्यादा नहीं बना पाई हूँ, क्योंकि कुछ देर के बाद फिर लोग आ गए थे तो बोलने लगे थे कि नहीं कैमरा बंद करो, कैमरा बंद करो। तो फिर वही हम लोग, फिर भी मैं थोड़ा बहुत जितना भी हो बना ली हूँ। तो चलिए आप लोग मेरे ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहिए एंड देखते रहिए। सो गाइस यहाँ पे देखिए सोमनाथ अंदर का मैंने कैप्चर कर ही लिया एंड ये वीडियो मैं जाते जाते कैप्चर की थी गाइस। जब हम लोग यहाँ से निकल रहे थे तो देखिए अभी नहीं है जो मना कर रहे थे, तो मैंने धीरे से कैप्चर कर लिया। और आप लोग देखे होंगे मेरी भांजी कह रही मामी आ गए आ गए, तो फिर भी मैं थोड़ा सा कैप्चर कर ली थी जल्दी से। तो आप लोग को कैसा लगा आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। एंड गाइज मैं पहले यहाँ पे एक बार आई थी थोड़े टाइम के लिए, बट इतना कुछ बना हुआ नहीं था। एंड अभी भी बन रहा है थोड़ा बहुत, बट अभी तो बहुत ही सुंदर बन गया है। और इसका उद्घाटन 2018 में ही हो गया था गाइस। तो अभी तो हम लोग biharkasomnathmandir घूमे एंड अभी बोध विहार बाकी है। तो आप लोग प्लीज़ मेरे ब्लॉग को इन तक ज़रूर देखिएगा। एंड यहाँ पे देखिए मना किया गया है कि नहीं करना है।
अभी हम हम लोग चोरी चोरी कर करके बना रहे हैं।
आई देखिए आई देखिए आई देखिए सीसीटीवी।
क्या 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 देखे? चलो भागते हैं अब देख। सीसीटीवी कैमरे का वाह हवा कितना सुंदर आ रहा है।
उधर नहीं गई है।
किधर? ऊपर।
नहीं वही है खैर बीच में ही है।
वही है। चलिए।
सब देता है। ई रजरप्पा
हम्म। मोबाइल बन जाए रियल में। एन काली माता है। पीछे से हम लोग निकल गए पीछे गेट से। चिक्की गिरेगी बेटा।
और हम लोग आ गए बाहर।
सो गाइज़ आप लोग ने देखा ना, मना किया हुआ था नहीं करने के लिए, फिर भी मैंने थोड़ा बहुत कैप्चर कर लिया अंदर का।
एंड आप लोगों के साथ शेयर करना था जो। और उसके बाद देखिए इधर ये इसका पूर्वोत्तर भाग मतलब पूर्व दिशा मतलब भाग में ऐसा बना हुआ था, गणेश भगवान थे। एंड फिर से यहाँ पे उसके जस्ट बगल में शेर का मूर्ति था, फिर उसके बाद विष्णु भगवान थे। और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ भी है पूर्वोत्तर सोमनाथ मंदिर। और इधर से कुछ ऐसा लुक था तो बहुत ही प्यारा लग रहा था देखने में। आप लोग को कैसा लग रहा है आप लोग भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा मुझे। एंड ये बहुत अच्छा जगह है bihar में, मुझे ऐसा लग रहा है कि सो गाइस फिर हम लोग निकल गए थे बाहर। एंड बाहर निकलने के बाद देखिए ये है सत्यलोक। और ऐसा सत्यलोक के बाद फिर आएगा बुद्ध, महात्मा बुद्ध का देखिए मूर्ति कितना लंबा है, ये भी गाइस अस्सी फीट ऊंचा है और बहुत ही सुंदर लगा देख के मुझे। सामने से तो इतना प्यारा लग रहा था देखने में ना, मैं क्या ही बताऊं आपको। और देख सकते हैं बाहर से ऐसा लुक है इसका। ये जो मंदिर हम लोग अभी देख के आए सोमनाथ मंदिर का। तो चलिए तो चलिए अब बौद्ध मंदिर भी देख लेते हैं, बौद्ध भी हर घूम लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये जो मूर्ति बना हुआ है गाइस अस्सी फीट ऊंचा है। कैमरे में ज़्यादा ऊंचा नहीं दिख रहा होगा, बट आप सामने से देखिएगा तो बहुत ही ऊंचा बना हुआ है। एंड ये हम लोग बाहर खड़े थे तो उसके ऊपर ये झूमर बना हुआ था एंड इतना प्यारा लग रहा था देखने में ना कि मैंने इसको भी कैप्चर कर लिया, बहुत ही सुंदर लग रहा था। और देखिए अभी कुछ कुछ काम बाकी ही है, अभी भी ये मंदिर बन ही रहा है, पूरे तरह से बना नहीं है। पीछे भी आप सब देख सकते हैं वो भी बन रहा है, तो पता नहीं कब बन के कंप्लीट होगा, तब एक बार मैं और यहाँ पे जाऊँगी घूमने के लिए। तो यहाँ पे देखिए हम सब एंट्री कर चुके हैं एंड अंदर जाके बहुत ही सुंदर लगेगा। तो चलिए आप लोग मेरे ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहिए एंड देखते रहिए।
सो गाइस आप ये जो लड़की देख रहे हैं, ये जापान की थी एंड महात्मा बुद्ध की बहुत बड़ी भक्त थी तो इसका भी प्रतिमा यहाँ पे बनाया हुआ था। एंड अब हम अंदर जा रहे हैं। सो गाइस आगे क्या है, आगे तो चलिएगा तब पता चलेगा। तो आगे गाइस मैं अभी आपको बता देती हूँ कि बागीचा है एंड ये सोमनाथ मंदिर का इधर का दृश्य है, आप देख सकते हैं। एंड इधर में देखिए बागीचा है एंड उसके अंदर माली का एक प्रतिमा बनाया हुआ है, आपको मैं दिखाती हूँ, देखिए दिख रहा होगा। और उसके बाद यहाँ एक मोर का भी स्टैचू बना हुआ था। और गाइस यहाँ पे बहुत सारे पशुओं मतलब पक्षियों को पाल के रखा गया था। देखिए जैसे में बत्तख और खरगोश था पशु में, फिर उसके बाद मुर्गी, हंस, बहुत सारे पशु पक्षी थे यहाँ पे। तो देख के बहुत ही अच्छा लग रहा था और कितने प्यारे लग रहे हैं ना, आप सब देख सकते हैं। मुझे तो बहुत ही ज़्यादा प्यारे लग रहे थे एंड अच्छे लग रहे थे। आप लोग को कैसे लग रहे हैं आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। सो गाइज़ यहाँ पे आपने देखा मतलब सोमनाथ मंदिर एंड बुद्ध भगवान दोनों का मतलब मंदिर है यहाँ पे एंड बना हुआ है। दो दो चीज़ यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको। सोमनाथ का भी दर्शन हो जाएगा एंड आपको बोध गया मतलब जो कहते हैं बौद्ध विहार का भी दर्शन हो जाएगा यहाँ पे। तो आप लोग जब भी आइएगा कभी sasaram में तो ज़रूर यहाँ पे आइएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा आप लोगों को भी एंड बहुत ही सुंदर लगा। और ये है काली माता, आप सब देख सकते हैं एंड बहुत ही प्यारा बनाया गया है। मैं जब आई थी ना तो सारा ये सब कुछ भी बना हुआ नहीं था, सारा कुछ बन रहा था। तो इसका स्थापना दो सॉरी दो उद्घाटन 2018 में भी हो गया था, बट अभी भी काम चल रहा है, देख सकते हैं आप लोग इधर उधर थोड़ा बहुत बाकी है। तो देखिए कब बन के कंप्लीट होता है। वैसे जो पायलट बाबा है ना उनका आश्रम में हम लोग नहीं गए, बट नेक्स्ट टाइम कभी आएंगे तो आपको ज़रूर दिखाएंगे। एंड यहाँ पे देखिए अब हम सब निकल रहे थे बाहर।
एंड अभी अब हम लोग जा रहे हैं, निकल रहे हैं बाहर। आप लोग देखें कैसा लगा, आप लोग प्लीज़ बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में। एंड अभी हम बाहर निकल रहे हैं, वेट।
सो गाइज़ यहाँ पे हम ऑटो में बैठ चुके थे एंड बैठने के साथ घूंघट ले लिए थे। तो मेरी भांजी कह रही है कि अभी मत लीजिए, अभी sasaram में ही है, जब गांव आएगा पास तब लीजिएगा। तो मैं बोली ठीक है, तब ऐसे ही माथा पे रख लेती हूँ। उसके बाद गाइज़ अब तुरंत हम लोग का गांव आने ही वाला था, तो फिर से मैंने अच्छे से घूंघट वगैरह ले लिया। फिर देखिए हम पहुंच गए घर। तो आप लोगों को मेरा ये वीडियो कैसा लगा आप लोग ज़रूर मुझे बताइएगा। एक ही दिन में इतना सारा मंदिर घूम के आए तो हमारे घर सब बड़ों को प्रणाम किया जाता है। तो यहाँ पे मैंने अपनी बड़ी दीदी ननद जी को प्रणाम किया, फिर उसके बाद सासू माँ को भी प्रणाम किया था, बट उनको मैंने कैप्चर नहीं किया कैमरे में क्योंकि वो बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील करती है, इसीलिए मैं उनको कैमरे में नहीं लेती हूँ। सोचती हूँ कि कुछ दिन बाद ले लूँगी, अभी तो नया नया है। वो भी बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील करती हैं एंड मैं भी, तो इसीलिए मैंने उनके साथ कैप्चर नहीं किया।
गाइस अभी हम आ गए घर पे एंड बहुत ज़्यादा थक गए, मैंने आते आते इयरिंग्स खोल दिया। तो चलिए ये वाले ब्लॉग को मैं यहीं पे एंड करती हूँ एंड मिलती हूँ अब नेक्स्ट ब्लॉग में। और कैसा लगा मेरा ब्लॉग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, tata and take care, bye bye.